हेलो एवरीवन, मैं Ratan Singh Payal, assistant professor physics, आप सभी लोगों का Swami Vivekanand Competition Centre के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। आज अपन शुरू करेंगे ग्रेड सेकंड के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक, द्रढ़ पिण्ड गतिकी। टॉपिक का नाम क्या बताया? द्रढ़ पिण्ड गतिकी, rigid body dynamics. सबसे पहला क्वेश्चन इसके अंदर बनता है कि द्रढ़ पिंड किसे कहते हैं। कोई भी वो पिंड द्रढ़ पिंड हो सकता है यदि उस पर लगा, अगर आप बल लगाते हो और बल लगाने के बावजूद उसके कणों के बीच की दूरियों में कोई फर्क न पड़े या उनके कणों के बीच की दूरी अपरिवर्तित रहे, या फिर यूं बोलो कि अगर किसी पिंड पर बाहरी बल लगाने पर एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई अगर करते हो तो उस पिंड की पिंड के आकार व आकृति में कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, उसको आप क्या बोलते हो? द्रढ़ पिंड बोलते हो। तो रिजिड बॉडी यानी द्रढ़ पिंड किसको कहते हैं? क्या याद किया आपने? उस पिंड को कहते हैं जिस पर बाहरी बल का प्रभाव नहीं पड़ता है। इसमें पहला और एक important topic शुरू होता है द्रव्यमान केंद्र। द्रव्यमान केंद्र, centre of mass, centre of mass शुरू होता है पहला पॉइंट, ठीक है ना। द्रव्यमान केंद्र किसी पिंड के लिए या किसी निकाय के लिए वो बिंदु होता है जहां पर उस पिंड या उस निकाय का संपूर्ण द्रव्यमान केंद्रित माना जा सकता है। यानी क्या बताया आपने कि द्रव्यमान केंद्र वो बिंदु होता है जिस पर किसी पिंड का संपूर्ण द्रव्यमान केंद्रित माना जा सकता है या किसी निकाय का संपूर्ण द्रव्यमान केंद्रित माना जा सकता है। फिर बाद में बात आती है ये कि ऐसा करने की आवश्यकता क्या है। तो देखो, किसी निकाय की स्थानांतरण गति के दौरान अध्ययन अध्ययन जब अपन करते हैं तो पूरा निकाय का अध्ययन करने के बजाय अपन क्या करेंगे, द्रव्यमान केंद्र की गति का अध्ययन कर लेंगे। तो इसलिए अपन द्रव्यमान केंद्र को परिभाषित करते हैं। किसको करते हैं? द्रव्यमान केंद्र को परिभाषित करते हैं। देखिए my dear students, आप लोग अगर second grade की तैयारी कर रहे हो, ग्रेड सेकंड की तैयारी कर रहे हो, तो मेरे अनुसार अगर आप देखो तो सबसे पहले आप लोगों को सिलेबस देखना चाहिए। और मैंने जो स्टडी की है सिलेबस की, उसके अकॉर्डिंग मुझे जो लगता है वो ये है कि आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ की पूरी पूरी physics पढ़नी है।
उसमें हार्डली कोई एक आध टॉपिक को छूट गया हो तो अलग बात है, बाकी कुछ भी छुटा हुआ नहीं है। फिर बाद में कुछ टॉपिक हैं आपके ग्रेजुएशन लेवल के हैं तो वो भी आपको पढ़ने हैं, ठीक है ना। पिछले साल का अगर पेपर देखें, थोड़ा देखना पेपर, पेपर देखोगे तो आपको ये लगेगा कि न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं और न्यूमेरिकल जब क्लियर होते हैं तब आपकी थ्योरी क्लियर हो। तो पहला तो देखो अपना ये है, थ्योरी करवाएंगे, समझाने की कोशिश करेंगे थ्योरी को, और थ्योरी कम और न्यूमेरिकल अपन ज़्यादा करेंगे, सूत्र कम याद कर, करवाएंगे, उनके एप्लीकेशन ज़्यादा करेंगे। ये मेरी कोशिश रहेगी और ये मैंने बहुत सारी जो कंपटीशन दिए हैं उनके आधार पर आ, मैं आपको करवाने की कोशिश करूंगा, ठीक है ना। तो देखो आओ फिर इसके मैं पहला पॉइंट क्या बताया, द्रव्यमान केंद्र। और द्रव्यमान केंद्र की डेफिनेशन क्या बताई कि द्रव्यमान केंद्र वो बिंदु होता है जहां पर संपूर्ण द्रव्यमान को केंद्रित माना जा सकता है, ठीक बात है, है ना। तो देखो इसी के अंदर पहला पॉइंट द्विकण तंत्र, द्विकण तंत्र का द्रव्यमान केंद्र, का द्रव्यमान केंद्र, ठीक है ना। तो द्विकण माना कि एक कण है उसका द्रव्यमान m1 है और दूसरा कण है उसका द्रव्यमान क्या है, m2 है। इसका पोजीशन वेक्टर आपका r1 vector है और इसका पोजीशन वेक्टर है वो क्या है, r2 vector है, ठीक है, इतनी बात है। अगर डायग्राम के रूप में देखें तो आपने ऐसे खूब किए होंगे, ये आपकी y axis है और ये आपकी क्या है, एक्स एक्सिस है। फिर बाद में ये एक पॉइंट, ये दूसरा पॉइंट, इसको लिखा मैंने m1 और इसको क्या लिखा m2। फिर बाद में ये इसका मूल बिंदु होता ही है, ये आपने क्या कर दिया m2 का स्थिति सदिश r2 vector. फिर बाद में आपने क्या किया, इसका r1 vector. फिर बाद में द्रव्यमान के अंदर इन दोनों की जो m1 व m2 को जो मिलाएंगे, ये मिला दिया आपने, इसके किसी बिंदु पर, यहां पर भी हो सकता है, यहां पर कहीं भी हो सकता है, मैंने ये मान लिया ये आपका क्या है, द्रव्यमान केंद्र है। द्रव्यमान केंद्र का स्थिति सदिश ये मैंने मान लिया कि आर सी एम है। तो देखो आर सी एम निम्न सूत्र से दिया जाता है। सी एम कहां से आया, गौर करना, सी एम आया है कहां से आया है, C M for centre of mass, यानी द्रव्यमान केंद्र का स्थिति सदिश। और ये आपका लिखा जाता है M one R one vector plus M two R two vector, upon में क्या लिखेंगे, M one plus M two. ये फॉर्मूला याद रखोगे, द्रव्यमान केंद्र के सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे आपके। ठीक बात है। फिर बाद में देखो, यदि आर सी एम जो है यानी द्रव्यमान केंद्र जो है उसके निर्देशांक, निर्देशांक अगर एक्स सी एम और वाई सी एम हो तो, तो देखो आप क्या करोगे, सिमिलरली आप आर वन और are to के भी निर्देशांक होंगे, यानी आर वन जो पोजीशन वेक्टर है उसके लिए, तो आर वन क्या लिखा जा सकता है, R one vector equal to आपने खूब सीखा होगा X one I cap plus Y one J cap. अगर थ्री डी टू डी है तो इतना ही लिखेंगे, और थ्री डी है तो आप लिखोगे Z one K cap. Same आप are to को क्या लिखोगे, R two vector equal to X two I cap plus Y two J cap plus Z two K cap, इस प्रकार से करोगे। तो देखो अगर निर्देशांकों के रूप में इसको लिखना चाहूं तो आप इस प्रकार से करोगे। देखो पहले तो लिखा एक्स सी एम, तो x C M equal to क्या आ जाएगा, M one X one plus क्या आ जाएगा आपका M two X two upon में आपने किया M one plus M two. Same आप क्या करोगे, Y C M, Y C M आपका हो जाएगा M one Y one plus M two Y two upon में क्या करोगे M one plus M two. Similarly Z C M आप लिख लोगे। ठीक बात है। मेरे हिसाब से अगर आप थोड़ा ठीक से समझते हो तो आपने मात्र एक फॉर्मूला किया है, R C M equal to M one R one plus M two R two upon M one plus M two किया है। ठीक बात है। तो देखो फिर बाद में इसको, ये तो है स्थिति सदिश, आप इंग्लिश में बोलते हो ये तो क्या है पोजीशन वेक्टर है, तो पोजीशन वेक्टर है। अगर निर्देशांकों के रूप में लिखना चाहो तो ऐसे लिखोगे, तो फर्क क्या है, आर की जगह एक्स कर दिया, आर की जगह वाई कर दिया और जेड कर दिया, सी एम पहले से लगा हुआ है तो आपने कंफर्म याद कर लिया। ठीक बात है। ये आपने किया केवल दो कणों के लिए, केवल दो कणों के लिए किया है। ठीक बात है। तो देखो अगर आपको एन कण तंत्र, एन कण तंत्र यानी एक ऐसा सिस्टम है, ऐसा निकाय है, ऐसी बॉडी है जिसके अंदर कणों की संख्या क्या है, एन है। एन कण तंत्र का द्रव्यमान केंद्र, का द्रव्यमान केंद्र। कुछ भी नहीं करना, माना कि एन कणों के जो द्रव्यमान है, पहले कण का एम वन है, दूसरे का क्या है एम टू है, तीसरे का क्या है एम थ्री है, और ये लास्ट में एम एन है। ठीक बात है। इसका पोजीशन वेक्टर माना कि आर वन है, इसका क्या है are to है, और इसका क्या है आर थ्री है, और एन वे का क्या है आर एन वेक्टर है। अगर आप इन, इन सब का द्रव्यमान केंद्र लिखवाना चाहो तो अगर पहले वाला याद है तो आप क्या लिखवाओगे आर सी एम लिखवाओगे। उसमें दो कण लिखे थे, यहां क्या लिखेंगे एन कण लिखेंगे। तो आपने क्या लिखा M one R one vector plus M two R two vector plus तीसरा कर दो, और लास्ट में क्या कर दोगे M N R N vector करोगे, और नीचे आपका आ जाएगा M one plus M two plus और ये आ गया एम एन आ गया। कोई दिक्कत नहीं है। कई बार क्या करते हैं, ये क्या है सभी कणों का द्रव्यमान का योग, तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो एक बटा एम, और ये लिखा M one R one vector और M two R two vector, और ये आ गया M N R N vector. कोई दिक्कत नहीं है। फिर बाद में देखो मेरे हिसाब से तो ये याद कर लो, बाकी कई लोग क्या करते हैं इसको समेशन के फॉर्म में भी लिखवाते हैं योग के पदों में। तो योग के लिए समेशन आपका ये है वन टू जहां लिखे हुए हैं वहां करेंगे M I R I, vector है तो वेक्टर। फिर बाद में आई की वैल्यू, यहां आई का मान वन है और यहां पर आई का मान क्या है एन है। तो कई लोग ऐसे भी लिखते हैं, एक ही बात है। चाहे तो आप देखो, चाहे तो आप ये याद कर लो और चाहे आप ये याद कर लो, दोनों एक ही चीज है। ठीक है, मेरे हिसाब से याद हो गया आपके सबके। बार बार रिपीट कर रहा हूं, चाहे तो आप ये याद करो चाहे ये याद करो, दोनों एक ही चीज है। ठीक है ना, याद हुआ है सबके। अब देखो बात ये करते हैं नेक्स्ट पॉइंट में, यदि अब ये फॉर्मूला मेरे हिसाब से कंपटीशन में जो बैठेगा उन सबके याद रहेगा, तो आपने एक्स्ट्रा क्या सीखा? तो ये सीखने के लिए मैं चार पांच लाइन लिखता हूं, आपको बढ़िया लगेंगे, डायरेक्ट भी एग्जाम में क्वेश्चन वो आ सकते हैं। पहली लाइन में ये लिखूं, यदि R C M equal to zero हो तो, जीरो हो तो, यानी आर सी एम मैंने क्या कर दिया है, जीरो कर दिया है। तो बोलो क्या लिखूं, अपने फॉर्मूले के अंदर लिखेंगे तो आपके पास में ये प्राप्त हो जाएगा M one R one vector plus M two R two vector plus M N R N vector that equal to zero.
आरसीएम का जो फॉर्मूला था उसके अंदर ये वैल्यू पुट की है, सेम लाइन आएगी अपनी। फिर बाद में देखो ये कहलाता है द्रव्यमान आघूर्ण। एम और आर का मल्टीप्लाई जो करते हैं ये क्या कहलाता है, द्रव्यमान आघूर्ण। तो इसको क्या लिखूंगा, द्रव्यमान आघूर्णों का सदिश योग, का सदिश योग दैट इक्वल टू क्या हुआ आपका, जीरो। कहने का मतलब है यह आपने सीखा है, लेकिन थोड़ा सा बोलने का तरीका देखो चेंज करेंगे। मैं बोलूंगा क्या, ये क्या है, द्रव्यमान केंद्र है, तो ये बोला जाएगा द्रव्यमान केंद्र के सापेक्ष, द्रव्यमान केंद्र के सापेक्ष द्रव्यमान आघूर्णों का, द्रव्यमान आघूर्णों का सदिश योग शून्य होता है, सदिश योग शून्य होता है। पहला और बढ़िया पॉइंट आपने ये सीखा है, सीख लिया। दूसरा पॉइंट देखो, द्रव्यमान केंद्र पर सीएम पर द्रव्यमान का होना आवश्यक नहीं है, का होना आवश्यक नहीं है। यानी आपने जो द्रव्यमान केंद्र की बात की है उस पॉइंट पर वास्तव में कोई द्रव्यमान हो ऐसा कोई आवश्यक नहीं है। ठीक बात है। तीसरा जो पॉइंट आप करोगे कि द्रव्यमान केंद्र सीएम जो है वो पिंड के अंदर हो सकता है, वह बाहर, बाहर भी हो सकता है, हो सकता है। ये थोड़ा और याद रखना। अंदर वाली बात तो लगभग के याद है, लेकिन इसको लोग भूल जाते हैं कि द्रव्यमान केंद्र पिंड के अंदर होता है, ऐसी कोई बात नहीं है। द्रव्यमान केंद्र पिंड के बाहर भी हो सकता है। ठीक है, देखो कैसे हम, जैसे मान लो आपने वस्तु आपने ले ली, ये गोलाकार वस्तु ले ली, तो द्रव्यमान केंद्र ये हो गया आपका। लेकिन आपने वस्तु क्या ले ली, वस्तु ये एल आकार की ले ली कोई, तो द्रव्यमान केंद्र यहां हो जाएगा। तो ये बताओ, ये जो द्रव्यमान केंद्र है सेंट्रोमास है, ये तो क्या है, वस्तु के अंदर है, और ये वाला द्रव्यमान केंद्र क्या है, वस्तु के बाहर है। तो द्रव्यमान केंद्र का मान पिंड के अंदर या बाहर हो सकता है। ठीक बात है। चौथे नंबर पे आप या आपको याद ये करना चाहिए कि सीएम का मान, का मान जो पिंड है, पिंड की आकृति पर निर्भर करता है, पिंड की आकृति, आकृति का मतलब होता है कि बेलन के लिए द्रव्यमान केंद्र अलग होगा और कोई स्पेयर यानी गोले के लिए द्रव्यमान केंद्र अलग होगा। ठीक बात है ना, आकृति पर निर्भर करता है। ये काम कर लिया आपने, ये भी ठीक है। चलिए इसके बाद में पांचवा पॉइंट, अगर किसी पिंड की आकृति निश्चित है यानी फिक्स कर दी गोला, तो देखो द्रव्यमान वितरण डिपेंड करता है। आकार अगर निश्चित है तो द्रव्यमान केंद्र जो निर्भर करता है का मान द्रव्यमान वितरण पर निर्भर करता है, द्रव्यमान वितरण पर निर्भर करता है, निर्भर करता है। इसका मतलब यह समझना आपने, मैंने क्या बोला, आकृति आपने निश्चित कर दी या आपने एक गोला बना दिया या चकती बना दी। अगर द्रव्यमान देखो इस साइड में तो द्रव्यमान वाले पार्टिकल है कम और इस साइड में द्रव्यमान क्या है बहुत ज्यादा है, यानी डेंसिटी ज्यादा है, तो द्रव्यमान वितरण हमेशा ज्यादा घनत्व की ओर होता है या फिर ज्यादा द्रव्यमान की ओर होता है। इस गोले की अगर मैं बात करूं तो इधर क्या है, द्रव्यमान ज्यादा है, तो देखो वास्तव में द्रव्यमान केंद्र यहां होना चाहिए था, लेकिन द्रव्यमान केंद्र यहां नहीं होगा। द्रव्यमान केंद्र किधर होगा, जिधर द्रव्यमान ज्यादा होता है उधर होता है। तो इस लाइन का मतलब आपने क्या बताया कि द्रव्यमान केंद्र का मान अगर आकृति निश्चित हो तो द्रव्यमान वितरण पर निर्भर करता है। फिर बाद में सिक्स नंबर पॉइंट आप सीखोगे कि देखो सीएम का मान का मान निर्देश तंत्र पर निर्भर नहीं करता है, निर्देश तंत्र पर निर्भर, परीक्षा में आ जाए क्वेश्चन करता है नहीं करता, निर्भर नहीं करता है। यानी अगर मैं किसी बेलन की या किसी भी वस्तु की बात करें, अगर ये आपका कोई गो, गोला या वलय है, अगर मैं यहां खड़ा खड़ा यूं कह रहा हूं कि ये इसका द्रव्यमान केंद्र कहां पर है, सेंटर पे है, तो अगर मैं किसी गतिशील वस्तु में चढ़ गया, जैसे बस में चढ़ गया, तो भी द्रव्यमान केंद्र कहां पर होगा, सेंटर पे ही होगा। यानी मैं यहां से बोलूंगा तो भी द्रव्यमान केंद्र क्या होगा, सेंटर पे होगा। किसी दूसरी जगह से बताऊंगा तो भी कहां पे होगा, वस्तु पर ही, केंद्र पर ही होगा। ये बात भी याद हो गई होगी मेरे हिसाब से। चलो इसके बाद नंबर सेवन पॉइंट, अगर नियमित आकार की वस्तुएं हैं, कैसी वस्तुएं हैं? नियमित आकार की वस्तुएं, आकार की वस्तुएं जिनका घनत्व समान है, घनत्व एक समान है। घनत्व एक समान होने का मतलब वो यूनिफॉर्म है। कैसी है? यूनिफॉर्म है या होमोजीनियस है, ठीक बात ना। ऐसी वस्तुओं के लिए जो ज्यामितीय केंद्र जो होता है, ज्यामितीय केंद्र जो होता है वही क्या होता है? द्रव्यमान केंद्र होता है, द्रव्यमान केंद्र होता है। बात याद होगी कि एग्जाम्पल समझो थोड़ा सा। एग्जाम्पल जैसे मान लो ये गोला है, इसका सेंटर ज्यामितीय केंद्र क्या है? ये है। अगर इसके घनत्व एक समान है, द्रव्यमान वितरण एक समान है, घनत्व एक समान बोल दो या फिर आप यहां बोल सकते हो द्रव्यमान वितरण एक समान है। मैंने एक शब्द बोला था होमोजीनियस है। मैंने क्या बोला, इसका ज्यामितीय केंद्र कहां पर है? सेंटर पे, तो द्रव्यमान केंद्र भी कहां होगा? सेंटर पर ही होगा। ये इसका मतलब है। बात याद हुई सब, सबके मेरे हिसाब से। इसके बाद देखो जैसे एक दो मैं एग्जाम्पल लेता हूं, एक दो एग्जाम्पल जैसे पूछ लिया जाए आपके कि आयताकार पटल है कोई, आयताकार पटल बोल दो या प्लेट बोल दो, का सीएम कहां होगा, का सीएम कहां पर होगा? तो देखो इसका घनत्व एक समान है, आयताकार की जगह हो सकता है लिखा आ जाए वर्गाकार, क्या, क्या लिखा आ जाए? वर्गाकार लिखा आ जाए। तो शायद मेरे हिसाब से आपको मालूम है ये डिजाइन इस प्रकार की होती है। अगर द्रव्यमान वितरण एक समान तो इसका ज्यामितीय केंद्र कहां पे होगा? ज्यामितीय केंद्र होगा डायगोनल, जहां पर काटते हैं, ठीक बात है। तो देखो ये क्या है, इसका सेंटर हो गया ये, और ये इसका क्या हो गया, सी एम हो गया। अगर वर्ग होता तो भी ये इसका क्या होता, द्रव्यमान केंद्र होता। ठीक है, एक और एग्जांपल लेता हूं, मैं अब की बार ले रहा हूं त्रिभुजाकार। ये एक बढ़िया सा है, ये, ये एक एग्जांपल दे रखा है और मुझे इंपॉर्टेंट भी लगता है क्योंकि ये तो सबके याद है। त्रिभुजाकार प्लेट, त्रिभुजाकार, त्रिभुजाकार प्लेट है अब की बार, यानी अब की बार जो डिजाइन दे रखी है आपको ये दे रखी है।
ये प्लेट का मतलब प्लेट की जगह कुछ और भी लिखा आ सकता है कि आपके द्रव्यमान वितरण कैसा है, त्रिभुज का टाइप का है। मेरा त्रिभुज इस टाइप का हो ऐसा कोई जरूरी नहीं है, त्रिभुज आपका ये ऐसा भी हो सकता है। भुजाएं आपकी अलग अलग प्रकार की हो सकती हैं। तो शायद आपका सबका पढ़ा हुआ है। इनके मिड पॉइंट मिलाते हैं अपन, भुजाओं के मिड पॉइंट ये कहाँ मिलते हैं? इस पॉइंट को आप क्या बोलते हो? इस पॉइंट को बोलते हो सेंट्रोइड यानी केंद्रक। त्रिभुज की माध्यिकाएं जहां मिलती हैं उसको क्या बोलते हैं? केंद्रक बोलते हैं। तो त्रिभुजाकार प्लेट का जो सीएम जो होता है वो कहां पर होता है? केंद्रक पर होता है, सेंट्रोइड पर होता है। कहां पर होता है? सेंट्रोइड पर होता है। सेम इसके लिए यूं कर सकता हूं, ये आपका बन जाएगा। दो बात याद होगी सबके मेरे हिसाब से। ठीक, देखो अब अपने द्रव्यमान केंद्र की ये सारी बातें की, एक बार थोड़ा रिवाइज करोगे। इसके बाद मैं लेता हूं दो एग्जाम्पल। पहला एग्जाम्पल बहुत ही सिंपल सा एग्जाम्पल ले रहे हैं। आपके पास में तीन कण हैं। कितने कण हैं? तीन कण हैं, जिनका द्रव्यमान एक ग्राम, दो ग्राम और तीन ग्राम है, और इनके निर्देशांक, निर्देशांक क्रमशः है, कोई भी निर्देशांक कर लो, पहले का ले लिया जीरो जीरो जीरो, दूसरे का ले लिया जैसे ले लेते हैं वन टू और जीरो, और तीसरे वाले का ले लिया टू थ्री और फोर। ये इनके निर्देशांक हैं। आपसे पूछा जाएगा हो तो द्रव्यमान केंद्र, द्रव्यमान केंद्र के निर्देशांक ज्ञात करो। के निर्देशांक यानी आपको ज्ञात करने हैं एक्स सी एम, वाई सी एम और जेड सी एम, ये आपको फाइंड आउट करना है। तो बस इतनी सी बात है। देखो थोड़ा गौर करोगे तो ये तो आपका हो गया एम वन। कंपटीशन में देखो इस प्रकार से दिमाग में होना चाहिए। ये आपका क्या हो गया एम टू, ये आपका क्या हो गया एम थ्री, ठीक बात है। ये आपके क्या हो गए, ये आपके हो गए एक्स वन, वाई वन और जेड वन। सिमिलरली ये आपके हो गए एक्स टू, वाई टू और जेड टू, और ये आपके हो गए एक्स थ्री, वाई थ्री और जेड थ्री। बस फिर बाद में द्रव्यमान केंद्र के निर्देशांक निकालने के लिए पहला अपन क्या लिखते हैं, एक्स सी एम या स्मॉल है तो स्मॉल कर दो, दैट इक्वल टू फॉर्मूला वही जो था M one X one plus M two X two plus M three X three upon M one plus M two plus M three. वहां से मल्टीप्लाई जो भी करना वो करो। एम वन की जगह क्या है एक और एक्स वन की वैल्यू यहां पर क्या है जीरो, ठीक बात है। एम टू की वैल्यू क्या है दो, थोड़ा सा ये यहां लिखा एक गुणा जीरो, और इसमें एक्स टू की वैल्यू ये तो एक्स थ्री है, एक्स टू की वैल्यू ये है तो वन, एम थ्री की वैल्यू थ्री और इसमें ये वैल्यू कितनी है टू है, upon one plus two plus three, करो गुणा भाग। अरे ये वैल्यू तो समझ आ गई मेरे हिसाब से। देखो वन एम वन और ये आपका देखो थोड़ा सा गौर करना, X one zero, X two one और एक्स थ्री आपका क्या है टू है। करेंगे तो ये आएगा वन प्लस वन गुणा जीरो तो one plus two plus six upon में कितना आ गया सिक्स आ गया। तो ये लिखा नाइन बाई सिक्स यानी थ्री बाई टू, ठीक बात है मेरे हिसाब से। सेम आप वाई सी एम, तो वाई सी एम आपका आएगा M one Y one plus M two Y two plus M three Y three upon में क्या लिखें M one plus M two plus M three. Value put करो वन एम वन, अब की बार ये लिखूंगा, एक तो ये लिखूंगा, एक तो ये लिखेंगे, एक ये लिखेंगे और एक ये लिखेंगे। तो देखो one into zero plus two into two plus three into यहां पर क्या है थ्री और अपॉन में one plus two plus three. और देखो ये जी zero two into two four और ये नाइन अपॉन में आपका आ गया नाइन थ्री थ्री सिक्स नाइन नहीं सिक्स है, तो ये आ गया तेरह बटा छः। Same Z C M that equal to M one Z one M two Z two M three Z three upon M one plus M two plus M three. Value put कर रहा हूं, एम का तो वन है, जेड वन जीरो है, प्लस एम टू की वैल्यू टू है और जेड की वैल्यू टू की वैल्यू भी जीरो है और एम थ्री की वैल्यू थ्री और जेड थ्री की वैल्यू क्या है फोर और नीचे one plus two plus three. बात ठीक है मेरे हिसाब से। इसके बाद में <coughs> यहाँ से zero plus zero plus twelve upon में सिक्स और ये आ गया आपका दो। तो निर्देशांक क्या हो गए? निर्देशांक की अगर मैं बात करता हूं तो अक्ष का तो मान था तीन बटा दो अक्ष सी एम का, और वाई सी एम का तेरह बटा छः और ये आपका टू आंसर, ये आपका आंसर हो गया। तो मेरे हिसाब से इस प्रकार के और भी कोई क्वेश्चन आता आप करोगे, है ना। चलो एक और एग्जांपल लेते हैं। अब की बार एग्जांपल ये ले रहा हूं कि कार्बन मोनोऑक्साइड में मैं सी व ओ के मध्य की दूरी, मध्य की दूरी 1.12 एंगस्ट्रॉम हो तो द्रव्यमान केंद्र की, द्रव्यमान केंद्र की सी से दूरी ज्ञात कीजिए, दूरी ज्ञात कीजिए। ठीक बात है। तो देखो इसका आंसर कैसे है। इसका आंसर सबसे पहली बात तो यह है कि यहां पर दो कण हैं। पहला पार्टिकल आपका ये कर लिया और ये मैंने सी बोल दिया और ये क्या बोल दिया, ओ बोल दिया। पहले तो सबसे पहले एम वन यानी जो एम वन है वो कार्बन परमाणु का द्रव्यमान क्या लिखा जाएगा बारह, क्योंकि सी को हमेशा लिखा जाता है सी ट्वेल्व और ये किसको शो करता है, द्रव्यमान को शो करता है। इसके बाद में आपको लिखा जाएगा M two equal to O. O जो है वो ऑक्सीजन के लिए है और सोलह क्यों लिखा, क्योंकि इसका अणुभार ये आपका सोलह होता है। ठीक बात है। फिर आपको देखो यहां से यहां तक की डिस्टेंस दे दी, माना कि टोटल यहां से यहां तक की डिस्टेंस आपको दे दी आर, या फिर ये दे दिया 1.12 एंगस्ट्रॉम दे दिया। माना कि ये आपका सीएम है, ये आपका क्या है, सीएम है। चलो इसको मैं ऐसे करते हैं, इसका सी एम ये है, माना कि इस सी एम की इधर से जो डायरेक्ट डिस्टेंस है वो एक्स है, तो यहां से जो डिस्टेंस है वो कितनी हो जाएगी, ये, ये एक बार के लिए अगर मैं लिखूं थोड़ा सा इसको ऐसे बढ़िया नहीं लग रहा, ये तो सी एम माना कि ये तो आर वन है और ये क्या है are to है, तो आप डायग्राम से देख के बोलोगे R one equal to X मान लिया तो are two equal to कितना हो जाएगा, टोटल डिस्टेंस सी से लेकर ओ तक की 1.12 एंगस्ट्रॉम है, तो क्या लिखा जाएगा 1.12 में से अगर एक्स घटा दूं तो ये क्या बचेगा, are to बचेगा। ठीक है, याद हो गया सबके। फिर बाद में देखो थोड़ा सा, अगर एक लिखा था अपना द्रव्यमान आघूर्ण, क्या लिखा था, द्रव्यमान आघूर्ण या द्रव्यमान आघूर्णों का सदिश योग हमेशा क्या होता है, जीरो। कब, जब, या फिर यह बोलो जब R C M equal to zero हो, या फिर क्या बोलेंगे आर सी एम के सापेक्ष, आर सी एम के सापेक्ष, या इसको ज्यादा बोलना तो ये ज्यादा सही रहेगा, सी एम के सापेक्ष। ठीक बात है। तो यहां से मैं क्या लिखूं, अपने पास में दो ही पार्टिकल हैं तो लिखा जाएगा M one R one vector plus M two R two vector equal to zero. यहां से मेरे पास में क्या आएगा, M one R one vector equal to minus M two R two vector. अगर इनका मॉडुलस लेता हूं तो मेरे पास आएगा M one R one equal to M two R two, और ये वैल्यू अपने पास आपको मालूम है। मान रखेंगे एम वन आर वन और एम टू are to का, तो एम वन का था याद हो तो बारह और आर वन की जगह लिखा था एक्स, एम टू की वैल्यू क्या थी सोलह और are to की वैल्यू लिखी थी one point one two minus X. ठीक है, चार का भाग जा रहा है, चार तीन बारह और चार चौके सोलह, तो यहां से आ गया तीन एक्स बराबर में क्या करूं, चार का मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो ये आ गया फोर पॉइंट फोर एट चार फोर एट माइनस चार एक्स, फोर एक्स इधर आएगा तो ये आ जाएगा seven x that equal to four point four eight, तो एक्स इक्वल टू कितना हो गया four point four eight upon seven. और इसका जो भी मल्टीप्लाई करते हैं वो आपका आंसर हो जाएगा, है ना। तो देखो अगले ने पूछा क्या था कि सी से दूरी, सी से दूरी पूछी थी तो वो क्या थी, अक्स एंगस्ट्रॉम। तो आपका आंसर क्या लिखोगे, एक्स की वैल्यू आएगी चार पॉइंट चार आठ अपॉन सात एंगस्ट्रॉम। हो सकता है इसको वो डिवाइड करके आंसर दे दे। अगर ये पूछ लेता ओ से दूरी, ओ से दूरी करते तो आप करते are to, और are to आपका one point one two minus x angstrom होता। इसमें एक्स की वैल्यू करते और आपका आंसर आ जाता। ठीक बात है। तो भाई इस प्रकार से ये द्रव्यमान केंद्र का टॉपिक कंप्लीट होता है और वीडियो नंबर सेकंड के अंदर द्रव्यमान केंद्र की गति या और बहुत सारी बातों का अपन स्टडी करेंगे।